नमस्कार दर्शकों, आज स्टेबल कॉइन्स के बारे में कुछ जानेंगे, जैसे कि stablecoin kya hai, उसकी क्यों आवश्यकता है, स्टेबल कॉइन के प्रकार कितने हैं, किसने बनाए हैं, इस पर विश्वास करें कि नहीं, और हाँ, क्या pi BLOCKCHAIN पर स्टेबल कॉइन बनाना संभव है? तो देखते रहें metamitra चैनल। मित्रों, अगर आप में से किसी ने क्रिप्टो एक्सचेंज की वेबसाइट या मोबाइल ऐप पर देखा होगा कि ये USDT, BUSD या USDC जैसे क्रिप्टो देखने को मिलते हैं। किसी को अगर कोई क्रिप्टो खरीदना है तो पहले इन एक्सचेंजेस पर अपने देश की करेंसी से स्टेबल कॉइन लेना पड़ता है और फिर उस स्टेबल कॉइन से लोग अपना पसंदीदा क्रिप्टो खरीदते हैं। तो इस प्रकार ऐसे स्टेबल कॉइन्स जो है वो रुपये, डॉलर जैसी वास्तविक दुनिया की करेंसी और CRYPTOCURRENCY के बीच अपना किरदार निभाती है। अब लोग CRYPTOCURRENCY को खरीद तो लेते हैं, लेकिन क्या इस CRYPTOCURRENCY का इस्तेमाल रोज़मर्रा के लेन देन में या कुछ भी खरीदने के लिए करते हैं? नहीं भाई, क्यों? क्योंकि CRYPTOCURRENCY की कीमत स्थिर नहीं रहती, बहुत ज़्यादा अस्थिर है। कुछ ही घंटों में क्रिप्टो की कीमतें बहुत बढ़ सकती है या फिर एकदम से भारी गिरावट आ सकती है। इसलिए CRYPTOCURRENCY से रोज़मर्रा की ज़िंदगी में गुड्स और सर्विसेज खरीदने या अपने बिल का भुगतान करने से आपको नुकसान हो सकता है या आपके दुकानदार को नुकसान उठाना पड़ सकता है। और बात सिर्फ यहाँ तक सीमित नहीं, इस समस्या का सामना CRYPTOCURRENCY के निवेशकों को भी करना पड़ता है। जब बाजार गिरना शुरू हो जाता है तो एक्सचेंज पर ट्रेडिंग करने वाले निवेशकों के पास भी कोई रास्ता नहीं होता है, क्योंकि CRYPTOCURRENCY को गिरते बाजार मूल्य के साथ जल्दी से बदलना या बेचकर निकलना इतना आसान नहीं होता है। ट्रांजैक्शंस में बहुत समय लगता है, इससे निवेशकों को नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। तो इसी वजह से अब स्टेबल कॉइन पिक्चर में आता है। उदाहरण से समझें तो आपने हज़ार रुपये के क्रिप्टो से दुकान से कोई चीज़ खरीदी, ऑनलाइन हो या ऑफलाइन, क्रिप्टो से शॉपिंग की। अब आधे घंटे के बाद उस क्रिप्टो का भाव तीन सौ रुपया हो गया। तो आपने सोचा कि आधे घंटे इंतज़ार करता तो वो चीज़ तीन सौ में मिलती है ना, परंतु दूसरी तरफ दुकानदार को तो आधे घंटे में सात सौ रुपये का नुकसान हुआ। और ऐसे तो कई दुकानदार हज़ारों लाखों का सामान ऑनलाइन या ऑफलाइन बेचते हैं, तो भाई ऐसे अस्थिर क्रिप्टो से कौन व्यापार करेगा? तो किसी ने एक सॉफ्टवेयर कोड से किसी BLOCKCHAIN पर टोकन बनाए और उस टोकन को डॉलर के साथ बांध दिया, यानी पैग किया। अब वो एक क्रिप्टो टोकन की कीमत उतनी ही रहेगी जितनी एक डॉलर की रहेगी, यानी एक टोकन की कीमत एक डॉलर ही रहेगी। जिस प्रकार किसी प्राणी को एक खूंटी से बांध देते हैं तो उसकी एक सीमा तय हो जाती है और वो प्राणी उस सीमा से बाहर नहीं जा सकता। उसी प्रकार उस टोकन की कीमत डॉलर की कीमत से ज़्यादा नहीं होगी। इस प्रकार इतना समझ में आया कि क्रिप्टो की BLOCKCHAIN पर सॉफ्टवेयर प्रोग्राम से यानी smart contract से बनाए हुए टोकन्स को स्टेबल कॉइन कहते हैं। स्टेबल कॉइन एक तरह से टोकन है, लक्ष्मी है। जिस प्रकार लक्ष्मी का एक स्वरूप रुपये, पैसे, डॉलर जैसा है, उसी प्रकार लक्ष्मी का नया स्वरूप स्टेबल कॉइन्स का है। स्टेबल कॉइन की खुद की अपनी BLOCKCHAIN नहीं होती है, वो तो किसी दूसरी BLOCKCHAIN पर बना हुआ यूटिलिटी टोकन है। क्रिप्टो कॉइन और क्रिप्टो टोकन्स के बारे में ज़्यादा जानने के लिए ये वीडियो ज़रूर देखें।
अब ऐसे स्टेबल कॉइन की यूटिलिटी यानी इसकी उपयोगिता ये है कि अब वो दूसरे क्रिप्टो को लेने के लिए काम में आ सकता है। स्टेबल कॉइन से दूसरे क्रिप्टो खरीदे जाते हैं और दूसरे क्रिप्टो को बेचकर स्टेबल कॉइन लिया जाता है, क्योंकि स्टेबल कॉइन को बाद में रुपये में या डॉलर में कन्वर्ट कर सकते हैं। इस तरह आपके रुपये और बिटकॉइन जैसे क्रिप्टो कॉइन्स के बीच में स्टेबल कॉइन्स रहते हैं, या कहो इन दोनों को एक दूसरे में बदलने के लिए स्टेबल कॉइन्स काम में आते हैं। जैसे BLOCKCHAIN पर CRYPTOCURRENCY रहती है, उसी प्रकार स्टेबल कॉइन्स भी क्रिप्टोग्राफिक टोकन के रूप में BLOCKCHAIN पर मौजूद है और हर कोई इसे BLOCKCHAIN पर देख सकता है। इस प्रकार ये यूटिलिटी टोकन है जिसकी कीमत फिएट करेंसी के साथ जुड़ी हुई होती है। अब किसी को लगता होगा कि तो फिर सीधे डॉलर से ही पेमेंट ना करें, ये स्टेबल कॉइन से पेमेंट क्यों करें भाई? तो ये भी जान लेते हैं कि यूरो, डॉलर, युआन जैसी करेंसी सेंट्रलाइज्ड है, सरकार के नियंत्रण में होती है। एक देश से दूसरे देश में पेमेंट करना होता है तो स्विफ्ट कोड से होता है और बैंकों में छुट्टी के दिन इंटरनेशनल लेवल पर पेमेंट लेट पहुंचता है। डॉलर ट्रांसफ़र करने में बैंक अपना चार्ज काटती है, जिसमें ट्रांजैक्शन चार्ज, ट्रांसफ़र चार्ज या कन्वर्जन चार्ज लगता है। तो दूसरी ओर CRYPTOCURRENCY जो है वो इंटरनेट पर डिसेंट्रलाइज्ड BLOCKCHAIN पर है, सरकार के नियंत्रण में नहीं है। दुनिया में कहीं भी कभी भी यानी छुट्टी के दिन भी इंटरनेशनल लेवल पर पेमेंट कर सकते हैं। उसमें सिर्फ ट्रांजैक्शन चार्ज लगता है जो बैंकों के मुकाबले कम होता है। स्टेबल कॉइन्स CRYPTOCURRENCY के सुविधा के साथ साथ फिएट मुद्राओं की स्थिरता पर भी ध्यान देते हैं, जिसका मतलब है कि फास्ट सेटलमेंट के साथ साथ कम नियामक बाधाएं। अभी तो स्टेबल कॉइन इतने लोकप्रिय नहीं है, इसलिए कोई भी इसे अभी पेमेंट करने के विकल्प में नहीं देखता है, लेकिन भविष्य में इसका उपयोग बहुत ज़्यादा हो सकता है। अभी तो स्टेबल कॉइन्स मुख्य रूप से CRYPTOCURRENCY एक्सचेंज में ही उपयोग किया जाता है। स्टेबल कॉइन्स का एक और फ़ायदा यह है कि लोग अपने फंड को एक्सचेंजों के बीच जल्दी से ट्रांसफ़र कर सकते हैं, क्योंकि क्रिप्टो का लेन देन फिएट मुद्राओं की तुलना में बहुत तेज़ है। व्यापारी भी धीरे धीरे इंटरनेशनल पेमेंट के लिए स्टेबल कॉइन का अधिक उपयोग करें तो आश्चर्य नहीं होगा। अब आगे देखते हैं स्टेबल कॉइन के प्रकार। ऐसा नहीं कि सिर्फ डॉलर, यूरो, युआन जैसी फिएट करेंसी के साथ ही जोड़कर स्टेबल टोकन बनाए जाते हैं, अपितु गोल्ड के साथ, ऑयल के साथ, दूसरे क्रिप्टो के साथ भी जोड़कर स्टेबल कॉइन बनाए जाते हैं। पहले इसके प्रकार देख लेते हैं, बाद में स्टेबल कॉइन्स कौन बनाता है वो जानेंगे। ये चार प्रकार के स्टेबल कॉइन्स बनाए जाते हैं: fiat backed, commodity backed, crypto backed और अल्गोरिदम बैक्ड। फिएट बैक्ड यानी फिएट करेंसी से समर्थित टोकन्स। ऐसे टोकन कोई कंपनी बनाती है, जिसको भी टोकन चाहिए वो एक्सचेंज पर एक डॉलर देकर या डॉलर का जो भी रेट चलता है उतनी कीमत देकर खरीदता है। तो कंपनी एक कॉइन के सामने एक डॉलर का नोट स्टॉक में रखती है। कंपनी ने सौ टोकन बेचे तो सौ डॉलर के कागज़ के नोट रखती है। कंपनी ये काम सही करती है कि नहीं, उसके लिए गवर्नमेंट उसका ऑडिट भी करती है। इसके उदाहरण है USDT जो tether कंपनी ने बनाया है, और भी है जैसे कि USDC, BUSD, true USD। Tether USDT एक से ज़्यादा BLOCKCHAIN पर बना है और न सिर्फ डॉलर अपितु यूरो, युआन और मैक्सिकन पैसों के साथ भी पैग किया हुआ है। दूसरा प्रकार स्टेबल कॉइन का जो है वो है कमोडिटी बेस्ड स्टेबल कॉइन।
कमोडिटी समर्थित ऐसे स्टेबल कॉइन सीधे वास्तविक दुनिया की वस्तुओं से जुड़े हुए होते हैं। ऐसी वस्तुओं में कच्चा तेल, कीमती धातुएं, हीरे, यहाँ तक कि कलाकृतियाँ या हॉट डॉग भी शामिल हैं। इसमें कंपनियां एक टोकन के बदले में उतने गोल्ड या ऑयल का स्टॉक करती हैं। उसके उदाहरण देखें तो paxo gold, DGX, tether gold वगैरह गोल्ड से समर्थित टोकन्स हैं। वेनेजुएला पेट्रो नाम के स्टेबल कॉइन का मूल्य वेनेजुएला सरकार के तेल के भंडार से जुड़ा हुआ है। पैक्सोस गोल्ड इथेरियम ब्लॉकचेन पर smart contract से बना हुआ स्टेबल कॉइन है। कंपनी एक पैक्सोस गोल्ड टोकन के सामने एक ट्रॉय आउंस गोल्ड स्टोर करती है, यानी कोई भी किसी एक्सचेंज पर एक पैक्स गोल्ड टोकन खरीदता है तो कंपनी 31 ग्राम सोना अपने खजाने में रख देती है। तीसरा प्रकार है क्रिप्टो बैक्ड स्टेबल कॉइन। इसमें कंपनी उतने कीमत का क्रिप्टो का स्टॉक करती है। डाई नाम का coin crypto based stable coin का उदाहरण है। चौथा प्रकार जो स्टेबल कॉइन का है उसमें किसी भौतिक वस्तु का समर्थन नहीं होता। ये अल्गोरिदम स्टेबल कॉइन के रूप में माना जाता है। जिस प्रकार रियल वर्ल्ड में सेंट्रल बैंक महंगाई को यानी मुद्रास्फीति को विनियमित करने का लक्ष्य रखते हैं, उसी प्रकार क्रिप्टो करेंसी की डिमांड एंड सप्लाई को विनियमित करने के लिए स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं। ये चौथे प्रकार के स्टेबल कॉइन ऐसे अल्गोरिदमिक दृष्टिकोण पर भरोसा करते हैं और अपनी कीमत स्थिर रखते हैं। उसके उदाहरण देखें तो टेरा क्लासिक यूएसडी, इसे यूएसटी भी कहते हैं, फिर है यूएसडीडी, एम्पल फोर्थ और फ्रैक्स। इन चारों स्टेबल कॉइन में से फिएट बैक्ड स्टेबल कॉइन्स का उपयोग एक्सचेंजेस पर देखा गया है। बाकी स्टेबल कॉइन्स को बाजार में उतनी लोकप्रियता नहीं मिली है और टेरा लूना जैसे स्टेबल कॉइन पर से निवेशकों का विश्वास कम हो गया है। अब ऐसी स्टेबल कंपनी चलाने वाले मालिक के मन में क्या है वो, यानी उसकी नीयत को तो पहचान नहीं सकते ना। कब क्या गड़बड़ी करें और आपके पैसे डूब जाएं तो कहाँ उसको पकड़ने जाएंगे, और किसी देश की सरकार ने उसे पकड़ भी लिया तो फिर वही कोर्ट केस का चक्कर और उसमें टाइम निकल जाता है भैया। ऊपर से आपके पैसे कब मिलेंगे उसकी कोई गारंटी नहीं होती। तो स्टेबल कॉइन भी दूध का धुला नहीं है, ध्यान जरूर रखें। इसमें से सभी कॉइन्स के ऊपर एक एक वीडियो अलग से बन सकता है, परंतु फिएट बैक्ड और गोल्ड बैक्ड स्टेबल कॉइन के बारे में ज़्यादा जानकारी चाहिए तो कमेंट करके बता सकते हैं, थोड़ा और डिटेल में जानेंगे। अभी इस वीडियो को आगे बढ़ाते हुए लास्ट क्वेश्चन देखते हैं कि क्या pi network की ब्लॉकचेन पर स्टेबल कॉइन बनाना संभव है? देखिए, पहले नहीं था, अभी आशा की किरण दिखी है। जैसा हमने आगे जाना कि किसी ब्लॉकचेन पर स्टेबल कॉइन बनाने के लिए smart contract बनाने पड़ते हैं। ये smart contract ऐसा सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है जो ब्लॉकचेन पर अपने आप चलता है। तो pi की ब्लॉकचेन पर smart contract बनने की संभावना दिखी है। किस प्रकार? तो भाई pi network स्टेलर प्रोटोकॉल का उपयोग करता है और स्टेलर का नया वर्जन प्रोटोकॉल 20 20 सितंबर से रिलीज होने जा रहा है। स्टेलर पर पिछले महीने सोरोबान करके एक प्लेटफॉर्म की रचना हुई है जिससे स्टेलर ब्लॉकचेन पर smart contract बना सकते हैं। हाँ, ये मजा आएगा। स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट प्रोग्राम्स के जरिए वास्तविक दुनिया में ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी कई तरह से उपयोग में आ सकती है। अगर pi network में स्टेलर का नया वर्जन update होता है तो ये पॉसिबल हो सकता है, ऐसा लगता है। परंतु आज नहीं तो कल pi में स्टेलर का नया प्रोटोकॉल 20 update होगा ही होगा और भविष्य में pi की BLOCKCHAIN पर smart contracts भी बनेंगे। तब डेवलपमेंट की बहुत सारी संभावनाएं उभर के सामने आएगी। परंतु अभी प्रश्न ये है कि क्या pi BLOCKCHAIN के ऊपर कोई stable coin बनाना चाहिए या नहीं? अगर बनाना चाहिए तो किस प्रकार की खूंटी के साथ बांधना चाहिए? डॉलर के साथ, गोल्ड के साथ या किसी और क्रिप्टो के साथ या किसी के भी साथ नहीं? pi की ब्रेनस्टॉर्म में एक दो प्रोजेक्ट ऐसे stable coin के भी बनने शायद शुरू हो चुके हैं। परंतु मित्रों, अगर pi की कीमत स्थिर रहती है, स्टेबल रहती है, तो stable coin की ज़रूरत ही नहीं है, है ना? pi ही सभी जगहों पर आसानी से गुड्स और सर्विसेज की लेन देन करने में काम में आएगा, जिस प्रकार अभी हो रहा है। कीमत स्थिर रहने से दुनिया में छोटे बड़े सभी बिजनेस में इसका उपयोग होगा। यह भी संभावना है कि नौकरी करने की तनख्वाह, सैलरी भी pi में मिले। परंतु अगर दूसरे क्रिप्टो की तरह इस pi की कीमत भी बहुत अस्थिर रहती है, बहुत उछाल या गिरावट आती रहती है, तो इस pi BLOCKCHAIN के ऊपर बने हुए एक और stable coin की ज़रूरत पड़ेगी। अब देखना यह है कि pi network पर अगर कोई stable coin बनता है तो सफल होगा या नहीं। क्या इसका stable coin pi network के पायोनियरों के लिए और उनके बिजनेस के लिए पूरी दुनिया को अपनी तरफ खींचेगा? अपने विचार कमेंट में तुरंत बताएं और इतनी जानकारी कम लगी हो तो यहाँ से आगे की अपनी रिसर्च यात्रा की शुरुआत करें। समय के साथ बदलते हुए ज्ञान को प्राप्त करते रहें, नया नया जानते रहें और प्रसन्न रहें। metamitra से जुड़े रहें। मेरो मित्र मेटो मित्र। सो जय हिंद, जय भारत।